जब पंधेरा हो जंगल में शेर खान घुमता है उसके हुरानिक की ताहड मोबी जुमता है ये है जांगो पूख, ये ही है जांगो पूख, ये ही है जांगो पूख पागीरा और बलूम अपने कर्दब देखा है ये है जांगो पूख, ये ही है जांगो पूख, ये ही है जांगो पूख कौन छुप रहा है अगर हिम्मत है तो आओ सामने तुमने मुझे डरा ही दिया क्या मैंने तुम्हें डराया मुझे लगा मैं डरा था रास्ता भूल गए ठंडी गुफा इस तरफ है नहीं नहीं उसका नाम मतलोिव हॉस गुफा में भूट है मेरे क्या से सभी बंदर थो उसी इलाके में रहते हैं न रहते होंगे पर मैं और बंदरों में से नहीं हूँ मैं हूँ हमाले पहाडों की बंदरिया, हम समझ्जदार होते हैं इतने समझ्जदारों के भूते और वरोसा करते हो, मेरे दोस्त है बलू, बूतों कहते है भूत जैसी कोई चीजी नहीं होती हुआ पर मैने भूत देखे हैं दो पेरों पे चलते हैं खतर्णाक होते हैं और हाथ में होती है आग गूगलने वाली डेटी रड़ता है इंसान जंगल में आये है चलो यह बात बलू को बताते हैं आउ मेरे साथ मुझे अपना दोस्त समझो मैं हूँ मौगली और मैं हूँ ल बलू बगीरा मोगली का यहां आया है काश मैं कुछ मदद कर पाता पर मुझे तो श्कार पेजाना है मैंने महिनों से कुछ अच्छा नहीं खाया पर तुम्हें मदद करनी होगी का तुम नहीं करोगे तो कौन करेगा वो छोड़ो फिलहाल तो मुझे पेट भर के कुछ खाना नहीं मैं तो कहता हूँ जो जरूरी है वो करो पर हमें मदद क्यों चाहिए बलू हमारा वाइट कोब्रा थू बीमार है और कहीं चला गया है पर किसी को नहीं पता कहा कोब्रा बीमार हो गया मता नहीं क्या खाया होगा जाओ डूडो से थू ठंडी गुफा के खंडरों के कि रक्षा करता है और ऐसा वो सदियों से करता आ रहा है और थू के गायब होने से इंसान उस खाजाने तक पहुंचने में देर नहीं लगाएंगे वो सब्ता है अभी वो वहीं जा रहे हो और नहीं क्या हुआ मोगली ये लैंगर है इसने किसी को देखा है शायद इंसान थ वो भी ठंडी गुफा के पास मुझे इसी कडर था चलो जल्दी वर्ना देर हो जाएगी जा रहे हो मोगी ठंडी गुफा की खंडरों में खुसाने की हिफाज़त करने इतनी खामोशी कुछ ठीक नहीं लगता है इंसानोंने बंदरों को यहां से भगा दिया है चौकन ने रहना मोगली वो आस पास ही होंगे मैं तो कहती हूं इंसानों को खजाना ले जाने देते हैं ताकि हमारी जान बच्चा है नहीं लैंगर अगर हमने ऐसा किया तो फिर जंगल में और इंसान आएंगे रोज हजारों पेर काटेंगे और नहाजाने कितने जानवोरों की जान लेंगे यह हम पहुंच गए यह दर्वाजा सदियों से नहीं खोला गया है मदब करोगे इस बात का पता किसी को नहीं पर जब तक इसका पता किसी को नहीं यह जंगल सुरक्षित है पर हम खजाने की रक्षा कैसे करेंगे हमारे पास हत्यार भी नहीं है हमें जो भी करना पड़े करेंगे ताकि उन इनसानों को यहां से दफा कर सके तुम साब की तर आवाज निकाल सकते हो बलू जैसी का निकालता है कोशिश कर सकता हूं एक दम सेम टू से वो साब यहीं कहीं होगा बेवजा गोलियां मत चलाओ इस जगे के बारे में बहुत सुना है एक बार खासाना दिख जाए बस अंधेरा हो रहा है रोश्नी का इंदिजाम करना होगा तब ही आगे बढ़ सकते हैं हमें और मदद की जरूरत पड़ेगी यह बताओ अगर इंसानों को भगा दिया तो बदले में मुझे क्या मिलेगा तुम तो जानते यो इंसान तुम्हारा भी कितना नुकसान करते हैं शेर खान तुम्हारे खाने वाले जानवरों को फर के लिए मारते हैं खाने की बात है तो मुझे वो इंसानी बच्चा मिल सक नहीं खान तुम ऐसी बाते कैसे कर सकते हो मोगली को तो किसी सुरक्षित जगा भेज देंगे ठीक है मैं बाद में आता हो तुमने इसकी बातें सुनी टबा की एक एक बात मैं मदद क्यों ने कर सकता मोगली मामला बहुत खतरनाख अच्छा तो फिर उस लेंगर को क्यों रखा क्योंकि वो शेर खान लेंगर के पीछे नहीं पड़ा है देखो मोगली मेरे पास बहस का वक्त नहीं है इसलिए जैसा बलू ने कहा वैसा करो यहीं चीपे रहो मेरा प्लैन है कि हम टीम में बढ़ जाएंगे और इनसानों को अहसास दिलाएंगे कि उन्हें घेर लिया गया है फिर एक इशारे के साथ हम जोर की आवाजें निकालेंगे कोई शक्या सवाल मैं घर जा सकती हूँ टेंशन मतलो बघीरा तुम्हें कुछ नहीं होने देगा मैं और खाने एक साथ रहेंगे और बहुत अच्छी बात है तुम्हारे साथ रहकर मैं भी बहुत तुरक्षित महसूस करूँगा बलू कोई है यहां बोगली देखो मैं आया हूँ टबाकी ज कम से कम मेरे साथ खेल तो सकते हो मोगली मैं भी तुम्हारी तरह अकेला हूँ सभी ठंडी गुफा के खंडरों में गए हैं हां तो तुम भी उनके साथ क्यों नहीं जाते हां उन्होंने मुझे आने नहीं दिया और वही कहा जो तुम्हें कहा मोगली कि मुझ मैं हिम्मत नह तुम कहां चल दिये घंडी गुफा के खंडरों मैं किसी इंसान से नहीं डरता और नाहीं बांभों से वो मशाल बना रहे हैं हमें अपना इशारा करना चाहिए अच्छा ये इशारा कैसा रहेख कि यह इशारा है चलो आवाज निकालो लेंगर कहा चारीयो यह तो बघीरा है हो क्या रहा यहां मुझे इस बारे में कुछ नहीं जानना इंसानी बच्चे तुम ही जाओ वहां तुमसे बड़ा कायर मैंने आज तक नहीं देखा कायर बनकर जीने में ही भलाई है वरना हिम्मत वाले तो खाना बन जाते हैं तुमने मेरे साथ चाल चली खान तुम जैसो पर तो कभी भरोसा नहीं किया जा सकता पर मैंने तो धोका नहीं दिया मैंने कहा था मैं इंसान का सफाया करूंगा और अभी मैं वही करने जा रहा बलू कहा हो तुम तुम्हारा यह हाल कैसे हूँ और शेरखान काए तेखो इंसान खुसाने की तरफ पढ़ रहे हैं का जंगल में असली के भूत होते हैं क्या मतलब है तुम्हारा अरे इंसान उनसे डर कर जो भाग जाते लैंगर तुम्हें इस मौके पर मजाग सूज रहा है एक मिनिट रुको फूट अरे हाँ हम यहां क्यों आए हैं यह तो इंसान उपाइलाता है मैं तो इंसान ही हूँ भूल गई ऐसा है क्या वो आ गये हैं चलो चिलाते हैं ठीक तीन गिनने के बाद एक दो तीन हांए चली जाओ अरुज वापस नाज के लाँ मोगली उन्हें ऐसा सबख मिला कि वापस नहीं आएंगे शुक्रिया मोगली और बाद नाजी आए हुआ है लेंगर का भी हम दोनों ने मिलकर अच्छा काम किया है ना पर मैं सबसे बहुत खफा हूं कि तुमने मेरी बात को नजर अंदास किया मोगली उस टबैकी पर कभी भरोसा मत करना वैसे तुमने भी तो शेर खान पर भरोसा किया था क्यों बलू तो बोलो आप क्या करना है क्यों सुना कोई भूत की कहानी हो जाए हां सुनाओ मैं किसी भूत भूत से नहीं डरता है तर तो आप मुझे मगर मच खाने से लगता है अज के बाद देखूंगा भी नहीं अब जाओ यहां से अपने खसाने की रक्षा मैं खुद कर लूँगा हम वह गया ना हम समझ गया बलू तुम भूत भूत से नहीं पर जानवरों से डरते हों झाल